मुख्यमंत्री नितीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादों ने पटनावासियों को बड़ी सौगात दे दी है अगर आप भी दसहरा मेले में पटना घूमने को तयार हैं तो कहीं न कहीं ये खबर आपसे भी जुड़ी हुई है क्योंकि सियम नितीश कुमार और डेप्टी सियम तेजस्वी यादों ने आपकी राहे शुगम बनाने के लिए आज राजधानी पटना के लोहिया पथ चक्र फेजवन का लोकारपन किया है बड़ी खबर इस वक्त के आपको दे रहें कहीं न कहीं बड़ी सौगात है दसहरा से पहले पटना वास्चियों के लिए ये लोहिया पथ चक्र फेजवन का लोकारपन नितीश कुमार ने किया है तेजस्वी आदों ने किया है तस्वीरे दे आज शुरू किये गए विसुसरेया भोवन नेहरू पत यूटन अंडरपास और दरोगाराय पत से नेहरू पत को जोडने वाले अंडरपास का भी जायदा लिया है बिहार राज निर्मान निर्मान निगम लिम्टेड के अध्यक्ष अभै कुमार सिंग ने मुख्यमंत्री न निर्देश देते हुए कहा है कि काम बेहतर ढंक से हो इसका विसेस्त रूप से ध्यान अगते हुए काम में थेजी लाए ताकि लोगों को आवागमन में और अधिक सहुलियत मिल सके ये तस्विर्या आपको दिखा रहे हैं सिंग नितीश कुमार ने कहा कि जब लोहिया पत्चक्र पुन रोप से बनकर तयार हो जाएगा तो वाहनों का परिचालन और भी अधिक सुगम होगा बोरिंग कैनाल रोड की तरब भी लोग आसानी से आवागमन कर सकेंगे उलोंने कहा कि लोहिया पत्चक्र के निर्मान का परगती को हम बराबर आकर देखते रहे हैं और यह तस्वीर आपको दिखा रहे हैं मुख्य मंत्री नितीश कुमार के साथ उक मुख्य मंत्री तेजस्वी आदो भी आपको तस्वीरों में नज़रा रहे होंगे और बड़ी तस्वीर है दसारा से पहले पत्ना वासियों के हो जाएगा लोहिया पत् Самर्थ चक्र फेंज 1 के लोकार्पन के बाद नितिश कुमार टेजस्वी आदों के साथ पहुँचे थे उन्होंने लोकारपन किया है तो कहीं नहीं खर्याइया है अधी सौगात अध नितिश कुमार ने पत्ना वासीयों को दे दी है नितिश कुमानी जोरान ये भी कहा है कि जल्द अच्छे से बेटर तरीके से लुहिया पत्चक्र का निर्मान कारे हो वो समय समय पर आकर निरिक्षन करते रहेंगे वो देखते रहें और आगे भी देखते रहेंगे फिराल आप प्यद्य ब्हार ने उसके सांथ मने रहें धन्यवाद